एक वाक्य में उत्तर लिखिए। किन्हीं दो समाचारों पत्रों के नाम बताइए। उत्तर, नवभारत टाइम्स, हिंदुस्तान टाइम्स आदि। हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा है? उत्तर, हिंदी का पहला समाचार पत्र उतंत मातड़ है। प्राचीन काल में राजा महाराजा संदेश कैसे भेजते थे? उत्तर, प्राचीन काल में राजा महाराजा कबूतरों और संदेशवाहकों से संदेश भेजते थे। समाचार पहुँचाने के नवीन साधन कौन कौन से हैं? उत्तर, समाचार पहुँचाने का नवीन साधन रेडियो, टेलीफोन, दूरदर्शन, कंप्यूटर आदि हैं। कन्नड़ का पहला समाचार पत्र कौन सा है? उत्तर, कन्नड़ का पहला समाचार पत्र मंगलुरु समाचार है। दो तीन वाक्य में उत्तर दीजिए। आजकल प्रचलित कन्नड़, अंग्रेजी और हिंदी के दैनिक अखबारों की सूची तैयार कीजिए। उत्तर, आजकल प्रचलित कन्नड़, अंग्रेजी और हिंदी के दैनिक अखबारों की सूची Navbharat Times, Hindustan Times, Times of India, Deccan Herald, Indian Express, Amar Ujala, Samyukta Karnataka, Vijay Karnataka, Prajavani, Udayavani, Dainik Jagran, Rajasthan Patrika, Jansatta, Loksatta आदि हैं। समाचार पत्रों में कौन कौन से विषय होते हैं? उत्तर, समाचार पत्रों में देश विदेशों घटने वाली घटनाओं का विवरण रहता है। खेल कूद, सिनेमा, मौसम, नौकरी संबंधी विज्ञापन, बाजार भाव, कृषि व्यापार संबंधी सूचनाएँ मिलती है। कार्टून, विवाह संबंधी विज्ञापन, परीक्षा उपयोगी परीक्षाफल आदि भी जान सकते हैं। आजकल बड़े बड़े लेखकों की रचनाएँ भी प्रकाशित होती है। कविता, नाटक, एकांकी, कहानी, एक आलोचना, स्वस्थ फ़िल्म संबंधी सूचनाएँ भी प्रकट होती है। किसानों के लिए कृषि संबंधी विशेष जानकारी भी मिल मिलती है। इन सब के अलावा वैज्ञानिक आविष्कारों से भी परिचित होते हैं। समझिए और लिखिए। दूरदर्शन, टेलीविज़न, दूरभाष, टेलीफोन, दूरसंचार। सही शब्द चुनकर लिखिए। सुन, पढ़, पढ़, सुन। रेडियो से हम समाचार सुन सकते हैं। दूरदर्शन से समाचार सुन पढ़ सकते हैं।
समाचार पत्र पढ़ सकते हैं। सही या गलत का निशान लगाइए। समाचार पत्र ज्ञान का महंगा साधन है। सही। प्राचीन काल में कबूतरों से संदेश भेजते थे। सही। रेडियो से हम समाचार पत्र पढ़ सकते हैं। गलत। रोज समाचार पढ़ने से हजार ज्ञान बढ़ता है। सही। दोनों को जोड़कर नए शब्द बनाइए। सत्य सत्यवान, गुण गुणवान, बल बलवान, दया दयावान। नमूने के अनुसार अलग अलग अर्थ देने वाला वाक्य लिखिए। दो, रोहन के पास दो रुपये हैं। लता को कमल दो। कल, मेरा भाई कल स्कूल नहीं आएगा। आज मैं खेलने आ रहा हूँ, लेकिन कल नहीं आऊँगा। आ, मत, अधिक भोजन मत खाओ। माँ, आप चिंता मत करो। ई, पर, मेज़ पर किताबें हैं। मैं जाना चाहता हूँ, पर मन नहीं है।